नमस्कार, मेरा नाम उदीप तारन है और the india top में आप सभी का स्वागत है। डिजिटल मीडिया के इस जमाने में एक नए प्लेटफॉर्म को लेकर आपके बीच हम आ रहे हैं जिसका नाम है the india top. क्या करेगा the india top, इस पर हम चर्चा करेंगे। क्या सबसे पहले ब्रेकिंग आप तक हम पहुंचाएंगे? बिल्कुल। आप हमारे यूट्यूब से, आप हमारे फेसबुक से, आप हमारे ट्विटर अकाउंट से अगर जुड़ेंगे तो सबसे पहले ब्रेकिंग पहुंचाने का हमारा ये प्रयास रहेगा। क्या हम राजनीतिक विश्लेषण करेंगे? बिल्कुल। दिन भर का जो सबसे बड़ा खबर होगा राजनीति का, उस पर हम चर्चा करेंगे। आदेश पुरी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे भी हम बात करेंगे। क्या जो बाजार में खबरों है उसका बाजारीकरण करेगा the india top? बिल्कुल नहीं। क्या सेंसेशनल खबरें हम आपके सामने परोसने जा रहे हैं? बिल्कुल नहीं। आदेश पुरी छात्रों के रिपोर्टर कहे जाते हैं, बेरोजगारों के रिपोर्टर कहे जाते हैं, जाने माने चेहरा है बिहार के। क्या कहना है आदेश जी, क्या आपका, किस तरीके से आप काम करिएगा the india top में?
देखिए, जो नाम है the india top, तो जो भी भारत के भविष्य हैं उनका हम उनके खबरों को काफ़ी मजबूती के साथ रखेंगे। जो युवा है, जो छात्र है, और पहले से ही हमारा ये, ये अभी तक रिकॉर्ड रहा है कि हम लोग इनको ज़्यादा तरजीह दिए हैं। तो नए चैनल में भी जैसा कि नाम है the india top, तो इस पर जो इंडिया के जो भविष्य हैं उनसे संबंधित खबरें ज़्यादा रहेंगी। छात्रों के जो परीक्षा है उनसे संबंधित उन परीक्षाओं में जो अपारदर्शिता का आरोप लगाते हैं, तो ऐसी खबरों को हम मजबूती से उठाते थे और उठाते रहेंगे। और उदीप्त, मैं अपने बता देना चाहता हूं जितने भी व्यूअर हैं कि हमने भले ही जगह बदला है लेकिन अपना तेवर नहीं बदला है। हम उसी तेवर में काम करते रहेंगे। बस आपके समर्थन का, आपके प्यार का ज़रूरत है और आपकी आवाज़ हम बनते रहेंगे। हम आपको बता दें, पहले भी मैंने कहा है कि छात्र जो हैं वो देश के भविष्य होते हैं और बिहार में लगभग 60 से पैंसठ परसेंट ऐसे युवा हैं जिनकी उम्र 25 साल से कम उम्र की है और वो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं, पढ़ाई करते हैं। उनके सामने अपना सुनहरा भविष्य बनाने का एक सपना होता है, मौका होता है। और कई बार ऐसा होता है कि इन जो मौका है, उनके भविष्य है, उन पर जो है अनदेखी हो जाती है। तो हम उसके लिए हमेशा मजबूती से आवाज़ उठाते रहेंगे, रहे हैं और उठाते रहेंगे भी। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका हर एक मुद्दा, आपका हर एक मुद्दा जो है उसे हम काफ़ी प्रमुखता से उठाएंगे। आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं और जो भी समस्या हो उस समस्या से हमको रूबरू करा सकते हैं। आ, आपको बताते चले, पिछले संस्थानों में हमने एक व्यक्ति, उनका भी अगर मांग जो है वो जेन्युइन रहा है, उसे काफ़ी मजबूती से ऊपर उठाया। और यही कारण है कि बिहार के जितने भी परीक्षा आयोग हैं उन्हें अब जवाब देना पड़ता है। पहले जो था कोई न खबर बनता था और न ही कोई इसके बारे में बात करता था। छात्र जो है एक तरह से कुंठित रह जाते थे अगर उनके साथ अन्याय होता था, अपारदर्शिता होता था या उनकी हकमारी होती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं चलने वाला है। अब जो है हर एक व्यक्ति को जवाब देना पड़ेगा, स्पष्टीकरण देना पड़ेगा कि आखिर उनके साथ जो भी वो आरोप लगा रहे हैं वो ऐसा क्यों हुआ।
बिल्कुल, तो ये हुई छात्रों की बात। आदेशपुरी ने अपना पक्ष रख दिया है, लेकिन इसके अलावा भी the india top जो है वो कई नए सेगमेंट्स लेकर आपके सामने आ रहा है। दिन की शुरुआत, सुबह की शुरुआत आदेशपुरी करेंगे। अखबार में जो खबरें छप, छपती हैं प्रमुखता से उसको आपके सामने रखा जाएगा। गैर राजनीतिक खबर का वो कॉलम होगा। इसके बाद शाम में एक कॉलम मैं यानी उदीप तारन आपके सामने लेकर आएगा, जो दिन भर की पांच या दस बड़ी राजनीतिक खबरें होंगी जो सुर्खियां बटोरेंगी, वो शाम के बुलेटिन में आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा दिन भर का जो सबसे बड़ा राजनीतिक मुद्दा होगा उस पर विश्लेषण करेगा उदीप तारन और आदेशपुरी। इसके अलावा पत्रकारिता का सबसे प्रमुख धर्म है जनता की आवाज बनना, तो हमारा ये प्रयास रहेगा कि प्रतिदिन जो सबसे ज्वलंत मुद्दा हो देश का या राज्य का, उस पर हम एक पब्लिक ओपिनियन करें, आपकी राय, जनता की राय जनता तक पहुंचा सके। उस सेगमेंट का नाम पब्लिक प्लेटफॉर्म रहेगा। साथ ही साथ आपको बताएं कि एजेंडा आप सेट करिएगा, यानी the india top के जो व्यूअर्स होंगे, जो दर्शक होंगे, जो हमारा परिवार बनेगा, वो आप एजेंडा सेट करिएगा और उस एजेंडा पर चर्चा, उस एजेंडा को आगे बढ़ाने का काम the india top करेगा। तो ये सभी चीज, और साथ साथ एक और बात बता दूं कि चूंकि बिहार से हम बिलोंग करते हैं तो बिहारी प्राइड करके भी एक सेगमेंट आएगा। बिहार में कुल अड़तीस जिले हैं और हर एक जिला का अपना एक इतिहास रहा है, एक भूगोल रहा है, उस पर हम साप्ताहिक चर्चा करेंगे। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश हुआ जहां पर विधानसभा चुनाव होने जा रहा है 2022 में, बिहार में पंचायत चुनाव होने जा रहा है और भी जिन राज्यों में चुनाव होगा उस सभी जगहों पर कवरेज the india top करेगा। हमारी टीम वहां पहुंचेगी, उस खबरों को प्रमुखता से आपके सामने लाया जाएगा। साथ ही साथ राजनीति के अलावा सामाजिक मुद्दा हो या फिर इकोनॉमिकल इश्यू हो, इन सभी मुद्दों पर हम आपसे चर्चा करेंगे। हमारा एक सेगमेंट सटायर का भी होगा, व्यंग का होगा, कटाक्ष का होगा। इसमें हम पॉलिटिकल सटायर, इकोनॉमिकल सटायर या फिर सोशल सटायर आपके सामने लेकर आएंगे। बस आपसे आग्रह है जी।
इसके अलावा मैं बता दूं आपको कि अभी अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम जो है वो काफ़ी तेज़ी से बदल रहा है, तो इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित दो कार्यक्रम हम सप्ताह में मैं लेकर आऊँगा आपके पास, और इतना दावा है कि वो सबसे सटीक होगा, वो आपके ज्ञान के लिए, प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए और एक जनरल अवेयरनेस के लिए भी काफ़ी ज़रूरी होगा। और काफ़ी उसमें आपको हम फैक्ट बताएंगे, उसको इंडिया के पक्ष से जोड़ के दिखाएंगे। तो जुड़े रहिए आप हमारे साथ, और जिस तरह पहले आपने हमें सहयोग किया, प्यार दिया, वैसा प्यार और सहयोग आप देते रहें। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यही सबसे पहले बिहार के युवाओं के हित से जुड़ा हुआ प्रश्न यहीं उठाया जाएगा और उसके समाधान भी यहीं खोजे जाएंगे।
बिल्कुल, तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो हमारे पेज को लाइक फॉलो करें। खबरों को विस्तार से पढ़ना है तो the india top dot com पर जा सकते हैं। ट्विटर पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।